हम्म, ठीक है, आ, मैं लौटूंगा दीपक जी आपके पास, क्योंकि वॉर रूम से भी वो जानकारी आपने दर्शकों तक हम पहुंचा दें। वॉर रूम में मेरे सहयोगी अमन मेरे साथ जुड़ गए हैं, सीधा उनका रुख करते हैं, क्योंकि ये मेरठ की स्थितियां क्या है और मेरठ के अलग-अलग विधानसभाओं की स्थितियां क्या है, बारीकी से जातिगत समीकरण के साथ मेरे सहयोगी जो हैं अमन, वो जुड़ गए हैं, सीधा उनका रुख कर लेते हैं वॉर रूम से। अमन, क्या आपके पास पूरी जानकारी मेरठ को लेकर बारीकी से जातिगत समीकरण से लेकर वर्तमान के विधायक तक और वहां के ग्राउंड लेवल पर जो VKNews ने रिपोर्ट बनाई है उस पर क्या आपके पास विश्लेषण है? अमन।
जी हेमंत, बहुत बहुत धन्यवाद। जिस तरीके से 11 जिले हैं, अट्ठावन विधानसभा है, मेरठ की बात करें यह हॉट सीट है और इस पे सात विधानसभा क्षेत्र हैं। साफ तो बात करें तो यहां पर छह बार बीजेपी पिछली बार जीती थी, अगर 2017 का जो चुनाव हुआ था लगातार यहां पर अगर बात कर ले तो जिस तरीके से लगातार सात विधानसभा क्षेत्र है, इनकी अगर बात कर ले मेरठ शहर, मेरठ कैंट, मेरठ दक्षिण, हस्तिनापुर, सरधना, किठौर, सिवाला खास, जिस तरीके लगातार यहां पर बीजेपी का परचम पिछली बार लहराया था, जो एक सीट रह गई थी वो रफीक अंसारी मेरठ शहर से थे, वहां पर बीजेपी बीजेपी का परचम नहीं लहराया था।
जी।
लेकिन इस बार अगर बात कर ले यहां पर फैक्टर की अगर बात करें तो मुस्लिम फैक्टर सबसे बड़ा रहने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार मुस्लिम समुदाय जिस तरफ जाता है ये मेरठ की सीट उसी तरफ जाती है।
हम्म।
और यहां पर अगर थोड़ा सा इतिहास इसका जाने, अगर हॉट सीट की बात करें तो उसके थोड़ा सा इतिहास जानना पड़ेगा।
हम्म।
यहां पर अट्ठावन अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उसमें मेरठ के लोगों ने बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, इसी वजह से यहां पर इसको हॉट सीट भी माना जाता है। और सांप्रदायिक दंगों के लगातार ये झुलसता रहा है, चाहे आप बात कर ले अस्सी के दशक के दंगे हो या फिर 2019 सीए प्रोटेस्ट हो या हाशिमपुर नरसंहार हो, लगातार मेरठ झुलसा है, इसी वजह से यह हॉट सीट भी रहा है।
जी जी।
अगर यहाँ पे थोड़े से राजनीतिक समीकरण की बात कर ले तो टोटल वोटर जो यहाँ पर है चौंतीस लाख बताए जाते हैं और जिसमें मैन है, पुरुष है, उसमें अट्ठारह लाख छब्बीस हजार है। जिस तरीके से अगर बात करें मैन की, अगर बात करें पुरुषों की बात करें तो यहां पर 18 लाख दिखते हैं और यहां पर अगर महिलाओं की बात करें तो 16 लाख यहां पर उनके वोटर हैं। जिस तरीके से लगातार यहां पर एक बार कहा भी जाता है कि महिलाओं का पता नहीं होता किस साइड जाएंगे, वो लगातार घर में रहती है, किस पे क्या विचार करेंगी, और यहां पर जो पुरुषों का मत होता है वो एक साथ चलता भी है। तो यहां पर इसी सबको लेकर जिस तरीके से समीकरण बनाया गया था, चाहे आप राजनीति की बात करें, अगर जातीय समीकरण की यहां पर बात करें तो हिंदुओं की तिरसठ दशमलव चालीस लाख यहां पर हिंदू है और वहीं पर मुस्लिम समुदाय की बात करें तो चौंतीस दशमलव आप जैसे देख सकते हैं कि यहां पर छह शून्य प्रतिशत मुस्लिम यहां पर है। लेकिन जिस तरीके से मुस्लिम कम है, यहां पर आप एक चीज को नोटिस करिएगा, मुस्लिम कम है लेकिन जो हिंदू है वो ज्यादा है, लेकिन हिंदू यहां से बढ़ जाते हैं, चाहे आप ठाकुर की बात कर ले, जाट की बात कर ले, ब्राह्मण, इसी वजह से मुस्लिम फैक्टर यहां पे सबसे ज्यादा बढ़ जाता है।
सात विधानसभा क्षेत्र है, यहाँ पर जिस तरीके से बात करें सबको एक एक करके अगर वेरीफाई करेंगे तो जिस तरीके से पहला आता है आपका मेरठ शहर। मेरठ शहर भी जिस तरीके से लगातार हॉट सीट पे रहा है, लगातार उसकी चर्चाएं भी होती रही है। यहां से अगर बात करें सपा से तो रफीक अंसारी खड़े, बीजेपी से अगर बात करें कमल दत्त शर्मा है और ये युवा नेता है, बीजेपी ने इस बार दाव खेला है। लक्ष्मीकांत बीजेपी से पिछली बार खड़े थे और लगातार वो जीतते हुए आए थे। उन्नीस सौ नवासी की आप बात करें, छियानबे, दो हज़ार दो और दो हज़ार बारह में लगातार वो जीतते हुए आए, लेकिन इस बार बीजेपी ने यहां पर दाव खेला, युवा नेता कमल दत्त शर्मा को बीजेपी से उतारा है। यहां पर अगर मेरठ शहर की बात करें, बीएसपी से बात करें दिलशाद शौकत है, कांग्रेस पार्षद रंजन शर्मा और एआईएम से रफीक। एक चीज इस पे गौर करिएगा कि यहां पर बीजेपी का जो कैंडिडेट है वो हिंदू है और यहां पर लगातार बीएसपी की बात करें दिलशाद और एआईएम रफीक, जिस तरीके से यहां पर मुस्लिम उन्होंने खेला है, क्योंकि यहां पर मुस्लिम फैक्टर रहा है पहले से ही, तो इसलिए लगातार उसके वोट कटेंगे भी, तो बीएसपी को इस, बीजेपी को इससे थोड़ा सा फायदा होने भी वाला है। यहां पर अगर थोड़ा सा बात कर लें कि हिंदू कितने हैं, तो यहां पर हिंदू की बात करें तो एक दशमलव चालीस लाख हिंदू मेरठ शहर में है और मुस्लिम समुदाय की बात करें तो एक दशमलव यहां पर चालीस लाख मुस्लिम समुदाय है। तो यहां पर थोड़ा सा समीकरण बीजेपी का बदलेगा। युवा नेता है यहां पर कमल दत्त शर्मा, उनकी काफी वीडियोस भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी, जिस तरीके से लगातार वो घर घर जाके वोट का प्रचार कर रहे थे, यहां पर घर घर गए इनकी, इसलिए बीजेपी ने इन पर दाव भी खेला। लगातार इनकी खबरें भी सुर्खियों में रही थी कि यहां पर युवा नेता है कमल दत्त शर्मा, और इसमें कई बार सवाल भी उठाएगा कि लक्ष्मीकांत लगातार जीतते हुए, चाहे नवासी की बात कर ले, छियानबे, दो हज़ार दो वो जीतते हुए आए थे, लेकिन इस बार भी उनको बीजेपी ने थोड़ा साइड किया, युवा नेता को उतारा है और यहां पर बीजेपी एक तरफ जिस तरीके से लगातार यहां पर एक ही तरफ अगर मुस्लिम समुदाय जिस तरफ जा रहा है मेरठ शहर उसी के विधानसभा क्षेत्र वही पार्टी जीतती है। और दूसरी बात कर ले मेरठ कैंट की, तो मेरठ कैंट में बीजेपी ने अमित अग्रवाल को उतारा है। यहां पर थोड़े से यहां पर इनसे जानना भी जरूरी क्योंकि उन्नीस सौ तिरानबे उन्नीस सौ छियानवे में जीते थे, लेकिन इनको बीजेपी ने फिर से साइड कर दिया था। फिर उसके बाद सत्यप्रकाश अग्रवाल चार बार यहां से जीते हैं अगर मेरठ कैंट की बात करें, लेकिन बीजेपी ने उनको थोड़ा सा इस बार दरकिनार किया और बीजेपी ने फिर से अमित अग्रवाल को यहां पर लेकर आ गए हैं और जो दो बार जीते थे यहां पर उनको साइड किया सत्यप्रकाश पाल को जो चार बार जीते थे। वहीं कांग्रेस की बात कर ले अवनीश काजला है, सपा रालोद की बात कर ले यहां पर गठबंधन है आरएलडी के साथ, तो मनीषा अहलवात उतरे और बीएसपी से अमित शर्मा। यहां पे दिलचस्प बात यह है कि उन्नीस सौ नवासी से लगातार कांग्रेस जीत रही थी, लेकिन अगर बात कर ले उसके बाद जिस तरीके से राम मंदिर का मुद्दा आया, यहां पर मेरठ दंगे आए, बीजेपी की लहर आई और बीजेपी यहां से फिर से लगातार जीतते हुए आ रही है। आप थोड़ा सा मेरठ दक्षिण की अगर बात कर ले तो मेरठ दक्षिण में बीजेपी से सोमेंद्र तोमर गुज्जर जो पिछली बार जीते थे, लगातार दो बार जीतते हुए आई बीजेपी। यहां पर सपा से बात कर ले आदिल चौधरी, बीएसपी दिलशाद अली और कांग्रेस नफी सेफी। लेकिन यहां पे सबसे बड़ा सवाल है कि यहां पर कोई भी दो बार से नहीं जीत पाया, तो बीजेपी यहां से दो बार लगातार जीतते हुए आ रहे। तो इस पर सवाल यह कि यहां पर क्या बीजेपी हैट्रिक लगा पाएगी? अगर तीन बार यहां पर बीजेपी जीतती है तो एक इतिहास ये भी हो जाएगा। और यहां पर टोटल अगर वोटरों की बात करें तो चार लाख चौहत्तर हजार वोटर हैं, जिसमें आपके मेल कैंडिडेट पुरुष आते हैं, यहाँ पर दो लाख से ज्यादा पुरुष है आपके। और फीमेल कैंडिडेट की बात करें यहाँ पर तो दो लाख सोलह हजार यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट है। हस्तिनापुर की बात करें, हस्तिनापुर थोड़ा सा अलग है, यहाँ पर महाभारत की याद आती है अगर हस्तिनापुर की हम बात करते हैं। पांडवों की राजधानी थी यहाँ पर अगर देखा जाए। यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल हस्तिनापुर का कई बार सुर्खियों में रहा है। यहाँ पर मिथ बहुत है, कई मिथ है, दो तीन मिथ है वो आपको हम बताते हैं।
ठीक है अमन, ओके अमन, मैं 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 लौट रहा हूं क्योंकि बिल्कुल अमन मैं लौट रहा हूं आपके पास, और क्योंकि मेरठ का जिक्र आपने किया और मेरठ का अगर समझें, समीकरण को समझें, वो भी आपने बताया और नतीजे भी आपने बताए कि उसके बाद स्थितियां कितनी बदल गई, बीजेपी कहां से कहां तक पहुंच गई, लेकिन अब वापस वही स्थितियां बनने वाली है।
पहला मिथ, जो प्रत्याशी जीतता है उसी की सरकार बनती है।
मेरठ विधानसभा का जिक्र करें, कमल दत्त शर्मा बीजेपी से चुनावी मैदान में, रफीक अंसारी, इनका भी एक बयान आया हिंदू गर्दी को लेकर और इसको लेकर वो सुर्खियों में आ गए, रंजन शर्मा कांग्रेस पार्टी। तो ये ये मेरठ विधानसभा का जिक्र करें, मेरठ जिले के अंदर तमाम जो विधानसभाएं उसमें मेरठ विधानसभा का अगर जिक्र किया जाए तो कमल दत्त शर्मा चुनावी मैदान में बीजेपी से, रफीक अंसारी समाजवादी पार्टी से, रंजन शर्मा कांग्रेस पार्टी से। इस पर एक विश्लेषण ले लेते हैं, हमारे साथ तमाम मेहमान बने हुए हैं। संजीव जी, मेरठ का जिक्र करें क्योंकि रफीक अंसारी का जब नाम आता है तो अभी कुछ दिन पहले एक बयान।